गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, तो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो Punjab Law Admissions 2024-2025 को लेकर पंजाब गवर्नमेंट का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है और Guru Nanak Dev University Amritsar का भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है। और ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं prospectus Punjab law admission 2024-2025 law department की एडमिशन्स ओपन हो गई हैं। तो ये हम पूरा पीडीएफ आपको डिटेल में बताएंगे, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहले GNDU University Amritsar के बारे में आपको डिटेल में बताया गया है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे जाना, आपने स्क्रॉल करना है और ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं इंपॉर्टेंट नोट्स। और यहाँ पर आपको कोऑर्डिनेटर और को कोऑर्डिनेटर के कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। अगर एडमिशन करवाते टाइम आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उसके बाद important instruction for online counselling, तो लॉ डिपार्टमेंट में एडमिशन के लिए कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होता, आपकी डायरेक्ट काउंसलिंग होती है। तो लॉ डिपार्टमेंट में जो जो कोर्सेज हैं वो हैं BA LLB honours 5 year, BA LLB 5 year, LLB 3 year, LLB honours 3 year, B Com LLB 5 year, B Com LLB honours 5 year, BBA LLB 5 year. तो पंजाब स्टेट में जितने भी कॉलेजेस हैं, चाहे वो एफिलिएटेड कॉलेजेस हों, GNDU University के अंडर आते हों, चाहे पंजाबी यूनिवर्सिटी हो, पटियाला यूनिवर्सिटी हो, तो सबकी जो काउंसलिंग होगी वो होगी Guru Nanak Dev University Amritsar में। सारा कुछ मैनेज GNDU University Amritsar में ही होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है कि कौन-कौन से इंस्टीट्यूट और कॉलेज में कितनी कितनी सीट्स अवेलेबल हैं, कौन-कौन से कोर्सेज़ की। सबसे पहले Guru Nanak Dev University Amritsar campus, यहाँ पर BA LLB 5 year course की 120 सीट्स हैं, LLB 3 year की 120 सीट्स हैं। उसके बाद Guru Nanak Dev University regional centre Jalandhar BA LLB 5 year course की 60 सीट्स और LLB 3 year course की 100 सीट्स। उसके बाद Guru Nanak Dev University regional centre Gurdaspur BA LLB 5 year की 80 सीट्स हैं। उसके बाद सीरियल नंबर 4 से सीरियल नंबर 8 तक आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो जिस जिस कॉलेज यूनिवर्सिटी का आपने देखना है आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। उसके बाद सीरियल नंबर 9 से सीरियल नंबर 13 तक आपकी स्क्रीन पे। इस पूरे पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो ये पूरा पीडीएफ। उसके बाद सीरियल नंबर 14 से सीरियल नंबर 18 तक आपकी स्क्रीन पे। इसमें आपको बताया गया है कि कौन-कौन से कॉलेज में कौन-कौन से कोर्स में कितनी कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। उसके बाद सीरियल नंबर 18 से सीरियल नंबर 24 तक आपकी स्क्रीन पे। उसके बाद सीरियल नंबर 25 से 31 तक आपकी स्क्रीन पे। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे चलते हैं और ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं पेंडिंग 32 से 36 तक। तो आपको डिटेल में बताया गया है कि कौन से कॉलेज और इंस्टीट्यूट में कौन से कोर्स की कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है कि 85% सीट्स पंजाब स्टेट स्टूडेंट्स के लिए रिजर्व्ड हैं और बाकी 15 दूसरी स्टेट वालों के लिए।
उसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है कि online submission of application form, तो जो आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है वो आपने डायरेक्ट इस वेबसाइट से करना है, Punjab laws admission dot G N D U dot A C dot in. इस वेबसाइट पर जाकर ही आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है ऑनलाइन, और वो आपने कैसे करना है वो जल्दी ही हम आपके लिए वीडियो लेके आ जाएंगे। और जो फीस है एडमिशन फॉर्म की वो है S C S T student के लिए थाउजेंड रुपीज़ ईच, और अदर कैंडिडेट्स जितने भी होंगे एस सी एस टी को छोड़ के उन सब के लिए रुपीज़ टू थाउजेंड ईच। उसके बाद कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म बाई पोस्ट नहीं होंगी या बाई हैंड एक्सेप्ट नहीं की जाएंगी, आपने ऑनलाइन ही एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। सबसे पहले जब आप रजिस्ट्रेशन करवाओगे तो आपको एक यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा, जिसको यूनिक यूज़र आईडी और पासवर्ड भी बोल दिया जाता है, जहाँ पे स्टूडेंट आईडी पासवर्ड भी बोल दिया जाता है। तो आपने के पास जब वो यूज़र आईडी और पासवर्ड होगा तो सारी डिटेल आपको अपनी स्टूडेंट आईडी पर ही मिलेंगी। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशंस बताई गई हैं। सबसे पहले three year law degree course के लिए, उसके बाद इंटीग्रेटेड डिग्री प्रोग्राम के लिए, उसके बाद मिनिमम क्वालिफिकेशन वही है forty five percent general student plus two में और forty percent S C S T student plus two में। एज लिमिट कोई नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया कि जितने भी कोर्सेज हैं B A L L B honours five year, B A L L B five year, L L B three year, L L B honours three year, B com L L B five year, B com L L B honours five year, B B A L L B five year. तो कौन कौन सी यूनिवर्सिटी में क्या क्या क्वालिफिकेशन आपको चाहिए वो आपको बताया गया है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे बस GNDU university Amritsar के बारे में। सबसे पहले जो कोर्स है वो है BA LLB और B B A L L B five year. तो GNDU university में एडमिशन के लिए स्टूडेंट प्लस टू पास होना चाहिए, और अगर वो जनरल स्टूडेंट है तो मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंट उसके मार्क्स होने चाहिए। अगर ओबीसी है तो मिनिमम फोर्टी टू परसेंट और अगर एस सी एस टी है तो मिनिमम फोर्टी परसेंट उसके मार्क्स होने चाहिए प्लस टू में। उसके बाद नेक्स्ट जो क्लास है वो है बी ए और B com L L B honours five year. तो GNDU university में ये कोर्स नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्लास है B com L L B five year, तो इसमें भी स्टूडेंट प्लस टू पास होना चाहिए, और अगर वो जनरल स्टूडेंट है तो minimum forty five percent marks, O B C है तो forty two percent marks, S C S T student है तो मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क्स उसके होने चाहिए प्लस टू में। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास है L L B three year course.
तो इसमें स्टूडेंट ग्रेजुएशन पास होना चाहिए और अगर वो जनरल स्टूडेंट है तो उसके मिनिमम 45% मार्क्स होने चाहिए। अगर ओबीसी है तो 42% और अगर एससी एसटी है तो 40% मार्क्स होने चाहिए उसके ग्रेजुएशन में। और जो पोस्ट ग्रेजुएशन होल्डर हैं उनके लिए भी सेम है, जनरल स्टूडेंट 45%, ओबीसी 42% और एससी एसटी 40% होने चाहिए उनके पोस्ट ग्रेजुएशन में। उसके बाद नीचे आपको नोट दिया गया। उसके बाद डिवीज़न ऑफ सीट्स, 85% जो सीट्स हैं वो पंजाब स्टूडेंट के लिए रिजर्व्ड हैं और 15% दूसरी स्टेट वालों के लिए। उसके बाद एनआरआई जो सीट्स होंगी वो कोर्ट के द्वारा नोटिफिकेशन आएगा उनका। उसके बाद रिजर्वेशन ऑफ सीट्स, तो डिटेल में ये पूरा पीडीएफ है। तो जितने भी लॉ डिपार्टमेंट में जिन्होंने किसी भी कोर्स में अप्लाई करना है, रजिस्ट्रेशन करवानी है, वो किसी दूसरे कोर्स में अप्लाई नहीं कर सकते। उसके बाद यहाँ पर आपको स्पोर्ट्स वालों का कोटा बताया गया कि वो अपनी एडमिशन कैसे करवा सकते हैं। और मिनिमम परसेंटेज चाहे 40, 42, 45% हो, लेकिन एडमिशन जिनकी परसेंटेज सबसे ज़्यादा होगी उनको ही मिलता है। Punjab state level merit list के हिसाब से लॉ डिपार्टमेंट में एडमिशन होती हैं, तो जिनकी परसेंटेज सबसे ज़्यादा होगी उन्हीं स्टूडेंट को एडमिशन मिलेगी और उन्हीं स्टूडेंट का नाम मेरिट लिस्ट में आएगा। सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करोगे, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म फिल करोगे, उसके बाद आपकी काउंसलिंग होगी और मेरिट लिस्ट पब्लिश होगी और फिर आपको एडमिशन मिल जाएगी जिस जिस कॉलेज यूनिवर्सिटी में आप चाहते हो। तो ये था पूरा पीडीएफ। इस पूरे पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप एक एक डिटेल ध्यान से पढ़ सकते हैं। तो GNDU से रिलेटेड सभी अपडेट्स आपको इसी चैनल पे मिलेंगी, तो इस चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। Thank you.